सो भाइयों और बहनों, अगर आप सिनेमा लवर्स हैं तो पिछले कुछ दिन आपके पांव जमीन पे नहीं टिके होंगे, क्योंकि ऑलमोस्ट 2 दिन में 3 बड़ी मूवीज के ट्रेलर लॉन्च हुए हैं, जिसमें से आज हम मेरे पर्सनल फेवरेट flash के ट्रेलर के बारे में बात करेंगे, जहां 3 मिनटों में सब कुछ दिखाने के बाद भी बहुत कुछ छुपा के रखा।
अरे कहना क्या चाहते हो?
पर इस माइंड ब्लोइंग ट्रेलर की बात करने से पहले thank you James Gunn Flash को एक नया सूट देने के लिए जो ज्यादा एक्यूरेट और कूल लग रहा है। एंड ट्रेलर देख के ऐसा लगा कि ये सूट flash को हमारे one and only genius billionaire playboy Batman ने गिफ्ट दिया है। एक teenage super hero with very different powers and a red costume given by a rich orphan guy. सुना सुना सा लगता है ये तो।
आपका आवाज किधर देखेला लगता है मेरे को,
मैंने भी तेरा थोबड़ा किधर सुनेला लगता है रे।
ऐसा ना।
flash मूवी की कहानी flashpoint paradox पर बेस्ड है, जिसमें flash अपनी मां को बचाने के लिए टाइम में पीछे जाता है, जिस वजह से वो पूरा यूनिवर्स उथल पुथल कर देता है। flash की मां जिंदा है तो उसे कभी पावर्स ही नहीं मिली। ब्रूस वेन गली में मारा गया, जिससे थॉमस when Batman और मार्था when joker बनी। एक्वामैन और वंडर वुमन ने वर्ल्ड वॉर छेड़ दी और superman कभी केंट्स या सूरत से मिला ही नहीं। और इसी स्टोरी लाइन को यहाँ the flash movie में dc ने अपने universe and man of steel के इंसिडेंट से रिलेट किया है। ट्रेलर की शुरुआत में हमें flash अपनी येलो लाइटनिंग के साथ दिखता है, जबकि लास्ट टाइम उसकी लाइटनिंग ब्लू थी। लगता है ezra miller की तरह उनकी लाइटनिंग भी रंग बदल रही है, पर इस नई लाइटनिंग को हम बैरी के लिए as a power boost consider कर सकते हैं। आगे हमें पता चला कि अपनी मां को बचाने के बाद Barry realizes everything's fucked up, तो वो इस टाइमलाइन के पावरलेस flash से मिलता है, जो एक नॉर्मल इंसान की तरह ezra miller को देख के डर गया, बट अपने खुद के वेरिएंट से मिलके यानी टाइम ट्रैवल रूल 101 ब्रेक करके और बेन एफ्लेक की सलाह ना लेके बैरी ने सब बर्बाद कर ही दिया। पर वो ezra miller ही क्या जो लोगों की बातें सुन ले। सो flash में वर्ल्ड वॉर तो नहीं, बट हम मैन ऑफ स्टील के इवेंट्स को रीविटनेस करेंगे, यानी जॉड की वापसी होगी, पर बैरी के वजह से उसे रोकने वाला नहीं, रोकने वाली है, जो किसी बेस में हमेशा से कैद पड़ी है, यानी अपनी super girl Kara El. Super girl cool तो लग रही है, पर एनिमेटेड मूवीज और कॉमिक्स की तरह हेनरी कैविल का ही एक्स्ट्रा स्लिम वर्जन दिखा देते तो काफी क्रीपी एंड इंटरेस्टिंग भी होता। पर भले ही इस फिल्म का वीएफएक्स अब तक अच्छा लग रहा हो, ये बात मत भूलो कि ये वही dc है जो superman की मूंछ तक नहीं छुपा पाए थे, तो उसे पतला करने में तो उनकी। पर super girl तो super girl. अब dc को भी मार्वल की तरह लेडीज वर्सेस रिकी बेल चालू करना है तो कर लो।
उससे मेरा क्या फायदा, मुझे क्या मिल रहा है?
फिर आगे जाके हम बैरी को मे बी थॉमस when यानी michael keaton की बैट केव में देख सकते हैं, एंड उसके बाद हमें उनकी आवाज में वो आइकॉनिक डायलॉग सुनने मिला।
I'm Batman.
आधे 90s kid तो वहीं बौखला गए होंगे और बाकी बचे हुए आगे जाके उनका आइकॉनिक फ्लाइंग अटेम्प्ट और एक्शन सीन देख के। पर batman इस मूवी का बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है, क्योंकि जैसा कि हमने flash पॉइंट में देखा था कि batman बैरी की पावर्स वापस लाने से 70 मिनट्स टाइप मोटिवेशन स्पीच देने तक उसके साथ रहते हैं। बट मोस्ट प्रोबेबली शायद सुपरगर्ल जॉड को रोकने में कामयाब नहीं होगी, because एक शॉट में हम बैरी को दुनिया की तबाही के थ्रू भागता देख सकते हैं, और क्योंकि इसमें कैप्टन एटम नहीं है तो शायद कोई वर्ल्ड इंजन सक्सेसफुल हो गया होगा एंड दुनिया ऐसे ही तबाह हो गई होगी, जिस वजह से flash को टाइम में पीछे जाके खुद को अपनी मां को बचाने से रोकना होगा, which will result into the reboot of DC। और ये एक मेजर रीजन है flash मूवी का dc के लिए इतना इंपॉर्टेंट होने का, बोथ फाइनेंशियली एंड टेक्निकली।
पैसा ही पैसा होगा।
ऑल्सो flash के ट्रेलर में हमें कुछ छोटी मोटी डिटेल्स देखने मिली, जैसे batman का नया सूट, michael keaton का वही पुराना 90s movie का when manner, Supergirl के कपड़ों और लोकेशन को देखते हुए superman रेड सन यानी रशियन superman रिलेटेड कुछ रेफरेंसेस होना भी पॉसिबल है, क्योंकि सुपरगर्ल रशिया में कैद है।
पापा 6000 रुपए में तो रशियन आ जाती है क्या?
पर सबसे इंपॉर्टेंट सवाल है कि मूवी का विलन कौन है। और हाँ, जॉड मत बोल देना वरना, क्योंकि dc में reverse flash नहीं है तो मोस्टली इस मूवी का विलन बैरी एलन ही हो, पर शायद कोई अलग यूनिवर्स का, क्योंकि एक सीन में हम यहाँ रेड लाइटनिंग देख सकते हैं जो शायद एक flash वेरिएंट और इस मूवी का विलन होगा, या फिर हो सकता है यही चोमू बाल वाला ही विलन हो, कुछ कुछ ज्यादा ही पीला है ये बंदा।
तू समझा? हाँ। नहीं, तू समझा नहीं।
बट जो भी हो, इस फिल्म के लिए मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ एंड I am sure आप लोग भी होंगे ही। बस दुआ करो जून जल्दी आ जाए, क्योंकि मुझसे तो अब और रुका नहीं जाएगा।
मेरे को तो ऐसा धक धक हो रहा है रे देवा।
हाँ, मेरे को भी हो रहा, देखिए ना।
अरे भाई, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक कमेंट शेयर जरूर करें और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाना ना भूले भाई।
7 करोड़।